Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे high court of Punjab and Haryana की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर जारी की गई है क्लर्क पोस्ट के लिए, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन यहाँ पर कर सकते हैं और कैसे आवेदन करना है इसकी प्रोसेस के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये नोटिफिकेशन है इससे रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर, वहाँ पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जो ये नोटिफिकेशन है इसमें फ्रेंड्स आपको जो एडवर्टाइजमेंट चेक करना है, आपको यहाँ पर फ्रेंड्स अप्लाई करना है तो उसकी जो लिंक है वो आपको मिल जाते हैं। साथ में फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट डेट जो है वो छः आठ दो हज़ार बाईस से सत्ताईस आठ दो हज़ार बाईस तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। अप्लाई करने से पहले फ्रेंड्स नोटिफिकेशन को ध्यान से चेक ज़रूर करें। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो सात सौ उनसठ पोस्ट के लिए आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। बात करेंगे इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए ये इसका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है, जहाँ पर सबसे पहले आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए फ्रेंड्स कुछ बेसिक जानकारी आपको यहाँ फिल करनी है। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देना होगा नेम ऑफ द एप्लीकेंट, तो आप यहाँ पर नाम एंटर करेंगे टेंथ की मार्कशीट या सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपके DOB means date of birth का, तो आपको इस कैलेंडर का यूज करना है और आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो फ्रेंड्स आप इस कैलेंडर के माध्यम से सेलेक्ट करेंगे। एक जनवरी दो हज़ार बाईस को ये काउंट होकर आ जाएगा। नीचे आपको सबसे पहले जेंडर सेलेक्ट करना है, आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर आपको दो बार देना होगा और आपकी मेल आईडी आपको यहाँ पर एंटर करनी होगी। और एक्टिव मोबाइल नंबर और मेल आईडी आपको देनी है, क्योंकि आप यहाँ पर उसके बाद जनरेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। इसके बाद एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आपको वेरीफाई करनी होगी। ओटीपी वेरीफाई करने के बाद फ्रेंड्स आप नीचे आएंगे और इसे यहाँ से एग्री करेंगे और इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे। कैप्चा कोड फिल करने के बाद फ्रेंड्स एक ऑप्शन है री वेरीफाई का। आपको यहाँ से जो डाटा है जो रजिस्ट्रेशन करते समय आपने फिल की है उसको आपको री वेरीफाई करना होगा और उसके बाद ही फ्रेंड्स आप इसे सेव एंड नेक्स्ट कर सकते हैं। तो बेसिक जानकारी है, अभी सिर्फ आपको नाम, date of birth, mobile number और मेल आईडी आपको यहाँ पर एंटर करनी है और उसके बाद अपने रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है गो टू एप्लीकेशन का, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स जब आप लॉगिन हो जाते हैं पोर्टल पर तो सबसे पहले आएगा पर्सनल डिटेल सेक्शन। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पर नेशनलिटी सेलेक्ट करनी है, आपका मैरिटल स्टेटस आपको सेलेक्ट करना है और आपका जो फादर एंड मदर नेम है वो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर एंटर करना होगा। तो ये फ्रेंड्स बेसिक जानकारी है जो कि फ्रेंड्स आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आएगा आपके डोमिनशियल और कैटेगरी का। आपसे पूछा जाएगा कि आपका जो डोमिनशियल है अगर वो Punjab है तो आप यस कर सकते हैं। कैटेगरी में फ्रेंड्स यहाँ पर जनरल, एससी, बीसी का ऑप्शन आपको मिल जाता है, ओबीसी का ऑप्शन मिल जाता है। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर जो भी कैटेगरी है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं।
इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपसे पूछा गया है कि जो डोमिसाइल अगर आपका Punjab नहीं है उस कंडीशन में आपको सिर्फ जनरल से ही यहाँ पर आवेदन करना होगा। तो ये फ्रेंड्स ऑप्शन आपका यहाँ पर रहता है कि अगर आप यहाँ पर Punjab के निवासी हैं तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, अदर स्टेट कैंडिडेट हैं तो आप सिर्फ जनरल से ही काउंट किए जाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन जो आपका आएगा वो आपके एडिशनल डिटेल का होगा, जिसमें जैसे आपसे पूछा जाएगा एम्प्लॉई हैं, अगर आप स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट या अदर स्टेट गवर्नमेंट में, तो आप येस या नो कर सकते हैं। आपको फ्रेंड्स कभी भी डिसमिस किया गया है, नहीं किया गया है, आप उसके बारे में जानकारी देंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स आपके खिलाफ कोई भी एफआईआर वगैरह है या नहीं है, आप उसके बारे में जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे और उसके बाद इस डाटा को सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। डाटा यहाँ पर एक बार सेव जब आपकी हो जाएगी, इसके बाद आएगा आपका कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस। कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस होता है आपके प्रेजेंट का एड्रेस जहाँ पर आप प्रेजेंट में रहते हैं। तो आपको देखिए पूरा एड्रेस यहाँ पर मेंशन करना है। एड्रेस लाइन वन टू में आप यहाँ पर अपने एड्रेस की एंट्री करेंगे। इसके बाद है कंट्री ऑप्शन, तो आपको यहाँ पर कंट्री सेलेक्ट करनी है। आपको फ्रेंड्स आपका स्टेट सेलेक्ट करना है जहाँ पर आप प्रेजेंट में रहते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होगा और आपका पिन कोड आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। अब अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप यस पर क्लिक कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री करेंगे और उसके बाद यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स जो मेन ऑप्शन आता है वो है आपके क्वालिफिकेशन का। अब क्वालिफिकेशन में देखिए सबसे पहले पूछा जाएगा मैट्रिकुलेशन आपने Punjabi as a one of the subject pass की है नहीं की है। तो यहाँ पर फ्रेंड जो पंजाबी लैंग्वेज है आपको एज ए सब्जेक्ट आपका मैट्रिकुलेशन में होना चाहिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर पूछा गया है जो क्वालिफिकेशन है जो कि एडवर्टाइजमेंट में दी है वो आपके पास है या नहीं है, आप यहाँ पर यस करेंगे। प्रोफेंसी ऑपरेशन ऑफ कंप्यूटर में आपके पास होनी चाहिए, इसलिए आप यहाँ पर भी यस करेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन आएगा आपके टेंथ का, तो आपको यहाँ पर सबसे पहले देना होगा आपके बोर्ड का नाम। तो आपका जो भी बोर्ड है उसका नाम आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। आपके स्कूल या इंस्टीट्यूशन का नाम क्या है वो आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। नेक्स्ट ऑप्शन है आपके ईयर ऑफ पासिंग का, तो आपने इसको कब पास किया है आप उसकी जानकारी प्रोवाइड करेंगे। मार्क्स ऑब्टेन आपको देने हैं और कितने में से नंबर आपके आए हैं, मैक्सिमम मार्क्स आपको यहाँ पर देना होगा और उसके बाद आपको यहाँ पर परसेंटेज आपकी देनी होगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नंबर्स की एंट्री करने के बाद आता है आपका ग्रेजुएशन डिटेल, क्योंकि डिग्री आपकी यहाँ पर होना ज़रूरी है। तो आपका इनमें से कौन सी डिग्री है, तो जो भी डिग्री आपकी इनमें से है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। डिग्री सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स वो इंस्टीट्यूट जहां से आपने ये कंप्लीट किया है वो फ्रेंड्स उसका नाम क्या है उसकी जानकारी आपको यहाँ पर देनी होगी। तो आप यहाँ पर उसकी जानकारी या नाम आप यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे और ये रिकॉग्नाइज है या नहीं है तो आप यहाँ पर यस पर क्लिक करेंगे। Month and year of passing क्या है तो आप इस कैलेंडर पर क्लिक कर सकते हैं, आपने इसको कब पास किया है आप उसकी जानकारी प्रोवाइड करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स मार्क्स ऑब्टेन की जानकारी आपको देनी है, कितने नंबर्स आपने यहाँ पर गेन किए, कितने में से गेन किए, आप उसकी जानकारी प्रोवाइड कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आता है एनी अदर क्वालिफिकेशन। अगर आपके पास देखिए कोई अदर क्वालिफिकेशन है, डिप्लोमा है, पीजी है, कोई हायर क्वालिफिकेशन है, आप उसकी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं।
नहीं है तो आप इसे ब्लैंक छोड़ें और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आता है टेस्ट सिटी का। तो यहाँ पर देखिए टेस्ट सिटी में फ्रेंड्स आपको सबसे पहले पूछा जाएगा स्टेट नेम, मतलब अपना जो एग्जाम सेंटर है वो आप किस स्टेट में लेना चाहते हैं और आपको एग्जाम सेंटर्स की जो लिस्ट है वो आपको मिल जाती है। ऐसे ही सेकंड स्टेट आप यहाँ पर सेलेक्ट करें। अब आपसे कहा गया है देखिए आप सेम स्टेट चॉइस नहीं कर सकते, तो आपको यहाँ पर कोई अदर स्टेट यहाँ पर चूज करना होगा और उसके बाद आपको एग्जाम सेंटर यहाँ पर देना होगा। ऐसे ही फ्रेंड्स करते हुए आपको तीन चार पाँच आपको यहाँ पर जो भी सेंटर्स आपसे पूछे गए हैं वो आपको सेलेक्ट करना ज़रूरी है। इसके बाद फ्रेंड्स आप नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको सेव एंड नेक्स्ट का एक ऑप्शन मिलता है, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर देखिए जब आपकी डाटा कंप्लीट हो जाएगी, अब आपको यहाँ पर देखिए फोटो एंड साइन अपलोड करने हैं, तो रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ और सिग्नेचर आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। क्लिक here to upload पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स साइज आपको यहाँ पर दिया गया है, जेपीजी फॉर्मेट में आपको ये अपलोड करना होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद आपको नीचे देखिए पेमेंट करना है, तो जो पेमेंट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा और पेमेंट करने के लिए मोड ऑफ पेमेंट आपको ऑनलाइन सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप इसे यहाँ पर डिक्लेयर करेंगे तो डिक्लेयर के ऑप्शन आपको यहाँ पर कंप्लीट करने हैं। इसके बाद आप इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे और यहाँ से प्रीव्यू चेक कर लेंगे। तो फ्रेंड्स प्रीव्यू से सेटिस्फाई होने के बाद अगर आपको लगता है कोई भी गलती नहीं है तो ही आप यहाँ से इसे सबमिट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद देखिए जो पेमेंट गेटवे है यहाँ पर आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिलते हैं। कार्ड, क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड के माध्यम से आप पेमेंट कर सकते हैं। तो कार्ड की डिटेल्स को फिल कीजिए और पेमेंट वेरीफाई कर लीजिए, या फिर आप नेट बैंकिंग यूज़ कर सकते हैं किसी भी बैंक की, या फिर फ्रेंड्स आप यूपीआई यूज़ कर सकते हैं। कोशिश कीजिए नेट बैंकिंग या कार्ड आप यूज़ करें अपने पेमेंट को कंप्लीट करने के लिए। आपका पेमेंट जैसे ही वेरीफाई होगा उसके बाद फ्रेंड्स अपना फाइनल प्रिंट आउट निकाल कर अपने पास रख सकते हैं फ्यूचर यूज़ के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस वीडियो हमने बात की Punjab and Haryana High Court Clerk Recruitment 2022 का ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए और बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.